हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे स्लीव का डिज़ाइन, वो भी बिना पेपर पेस्टिंग का, बहुत ही आसान तरीके से। आपको करना क्या है, जितना लंबा आपको स्लीव चाहिए उतने लंबाई में आपको कट कर लेना है। नॉर्मल स्लीव जैसे कट करते हैं। यहाँ पे देखिए बाजू का लंबाई हम लिए हैं साढ़े नौ इंच और यहाँ पे आपको साढ़े तीन इंच पर इसको डाउन करके कट करना है। आर्म होल का घेरा इसका ले लेंगे जितना आपके गोलाई में हो, मेरे में आठ इंच है और डेढ़ से दो इंच सिलाई मार्जिन ले लेंगे। तो आपको मार्जिन ज़रूर यूज करना है। और ये अंदर का जो बाजू का गहराई है आगे के पल्ले को आपको हाफ इंच अंदर के साइड से देना है, कुछ इस तरह से। देखिए वहाँ पे गोलाई हम दे दिए हम नीचे से ना बाजू की जो गोलाई है पाँच इंच दो पॉइंट है और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन ले लेंगे। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक इंच में दो पॉइंट कम पे मार्क करेंगे, नीचे की साइड भी एक इंच में दो पॉइंट कम पे मार्क कर लेंगे और यहाँ पे एक सीधी लाइन बना लेंगे। एक इंच में आपको उतना ही कम करना है जितना आप सिलाई में दबाते हो, सिंपल सा तरीका है। अब इसको बिल्कुल सीधे में कट कर लेंगे। बंद भाग के तरफ से इसको आपको मार्क करना है। कट करने के बाद से दोनों पल्ला अलग-अलग हो जाएगा। और अब हम यहाँ पे मेन कपड़े को ले लेंगे। मेन कपड़े का उल्टा साइड नीचे के साइड रखेंगे और ऊपर की साइड सीधा साइड है। देखिए मेन कपड़े के सीधे साइड अस्तर वाले पार्ट को कुछ इस तरह से रखेंगे और बस सीधे में सिलाई लगा के इसको पलट लेंगे। अब देखिए दूसरा साइड का भी इसी तरह से रखेंगे और बिल्कुल सीधे में आपको एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए स्टिच कर लेना है। अब बीच से इसको कट करके अलग करेंगे और यहाँ से बाजू को पलट लेंगे। अब अस्तर को बाहर के साइड पलट के नाखून से प्रेस करेंगे और एक सिलाई इसके ऊपर लगा लेंगे। मार्जिन वाला पार्ट अस्तर के साइड ही रहेगा और सिलाई भी हम अस्तर के ऊपर ही लगाएंगे। यहाँ से अस्तर को फाइनली उल्टे साइड हम पलट लिए हैं और यहाँ पे देखिए सीधे साइड से फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद से दूसरे साइड का भी बिल्कुल इसी तरह से सिलाई लगा के पलट लेंगे। दोनों पल्ले को आपको सेम आइडिया से तैयार करना है। दोनों को पलटने के बाद से ना अब इसको उल्टा करेंगे और उल्टा करके अस्तर के पूरे किनारे पर सिलाई लगा के उसको मेन कपड़े के साथ सेट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए दूसरे साइड का भी बिल्कुल उसी तरह से आपको कर लेना है। कॉर्नर पर सिलाई लगाना है चारों तरफ के और अस्तर के बाद जो भी मेन कपड़े में का एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट करके क्लीन कर लेना है। दोनों पल्ले को तैयार करने के बाद से अब यहाँ पे चार इंच लंबाई चौड़ाई में चार कोर कपड़ा लेंगे। आप चाहें तो इसको कंट्रास्ट भी ले सकते हैं या फिर जो आपका साड़ी का पीस होता है उसमें से भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए जो साड़ी का ब्लाउज होता है उसी कपड़े का मैं ली हूँ।
एक बाजू के लिए ना आपको आठ पीस तैयार करना है। अगर मेरे साइज़ का आप बाजू बना रहे हो तो आप चाहो तो इसको दो इंच कम में भी बना सकते हो, बड़े साइज़ में भी, इससे भी बड़ा साइज़ में बना सकते हो। दोनों पीस को तैयार करने के बाद से दोनों का नोक ना बस दो पॉइंट एक दूसरे के ऊपर चढ़ाएँगे और सुई धागे से अच्छे से इसको लॉक कर लेंगे। यहाँ पे चारता धागा आपको लेना है और दो से तीन बार रिपीट करने के बाद से यहाँ पे एक मोती टक कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे बटन भी लगा सकते हैं। मोती को भी एक से दो बार रिपीट करके टक कर लेंगे और उल्टे साइड आकर के अच्छे से इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए, एक पीस हमारा तैयार हो गया बिल्कुल इसी तरह से पूरे पीस को रेडी करेंगे। तो देखिए चारों पीस को हम तैयार कर लिए हैं। इसको तैयार करने के बाद से ना यहाँ पे पेपर लेंगे। पेपर की लंबाई बाजू के लंबाई के हिसाब से होनी चाहिए। देखिए यहाँ पे साढ़े नौ इंच में इसका लंबाई है और इसका चौड़ाई तीन इंच है। दो इंच पर हमारा बीच का कट तैयार होगा, पर दोनों साइड आधा आधा इंच हमें मार्जिन चाहिए जो सिलाई में दबेगा। पेपर को बीचों बीच से फोल्ड कर लेंगे और बीच में जो निशान बनेगा सेंटर का फोल्डिंग का, बस वहाँ पर एक सीधी लाइन बना लेंगे। यानी तीन इंच जो पेपर है ना उसके बीचों बीच में आपको एक सीधी लाइन बनानी है। लाइन बनाने के बाद से अब जो डिज़ाइन वाला पार्ट है उसको लेंगे और एक चीज़ का आपको ध्यान देना है कि जो इसका मोती जो हम टक किए हो बिल्कुल जो सेंटर की लाइन है ना उस पर आनी चाहिए। सेंटर पॉइंट का आपको विशेष ध्यान देना है और जैसे कि मैं हल्का हल्का चढ़ा के पूरे पीस को रख रही हूँ दूसरे के ऊपर, उसी तरह से आपको भी रखना है। बीच में जो Barfi cut होता है बिल्कुल उस तरह से सेफ आना चाहिए इसको रखने के बाद से। अब दूसरे साइड भी ना बिल्कुल अच्छे से सेट करते हुए आपको अपने हाथ से इसको सेट करते जाना है कि कहीं तिरछा तो नहीं हो रहा है डिज़ाइन। सेट करके सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद से अब हम देखिए दोनों साइड का पल्ला लेंगे, ऊपर से हाफ़ इंच छोड़ के रखेंगे क्योंकि आधा इंच हमारा सिलाई मार्जिन में दबेगा। नीचे की साइड भी आपको हाफ़ इंच छोड़ लेना है क्योंकि नीचे हम बॉर्डर ज्वाइंट करेंगे। तो इस तरह से आपको हाफ़ हाफ़ इंच दोनों साइड प्लेन छोड़ करके इसको सेट करना है। देखिए इसको सेट करने के बाद से अब दूसरे साइड भी इसको रख लेंगे ऐसे। इस साइड भी हाफ़ इंच आपको छोड़ के ही रखना है और जैसे पहले साइड स्टिच किए थे बिल्कुल उसी तरह से स्टिच कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से अगर आप ये वाला डिज़ाइन बनाते हो तो एक तो आपका बिना पेपर पेस्टिंग का बन जाता है, दूसरी बात बीच की जो कट है ना आप अपने हिसाब से रख सकते हो, इसका डर नहीं कि ज़्यादा चौड़ा हो गया है फिर कम हो गया। अब यहाँ पे नीचे की साइड बॉर्डर बनाने के लिए ना बिल्कुल सीधा कपड़ा लेंगे तीन इंच चौड़ाई में और देखिए कपड़े को सीधे साइड से हम रखे थे और बाजू को उठा के बस उसके ऊपर रख के स्टिच कर लेना है। यानी बाजू का उल्टा साइड और कपड़ा का सीधा साइड एक साइड होगा और जब इसको पलटेंगे तो कपड़ा हमारा सीधे साइड आ जाएगा। देखिए इसको बाहर के साइड करके ना एक बड़ी वाली सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर ताकि अच्छे से सेट हो जाए।
तो देखिए, अब इसको ना इस तरह से फोल्ड करके और जो बर्फ़ी वाला लेस होता है ना, उसको हम यहाँ पे अटैच कर लेंगे इसके अंदर के साइड। तो देखिए, बस इसको ना हल्का सा इसके अंदर के साइड दो पॉइंट करते जाएँगे और ये जो है ना पट्टी को डबल फोल्ड करके सेट कर लेंगे, इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे और यहाँ से हम पेपर को रिमूव कर लेंगे, यानी पेपर जो है उसको निकाल लेंगे। यहाँ पे पेपर को निकालने के बाद से ना यहाँ पे जो धागा हुआ एक्स्ट्रा आपको दिख रहा है उसको छांट लेना है। और अब हम जो ना इसको पलट के सेट किए थे, वो जो सिलाई लगाए थे उसको निकाल लेंगे, क्योंकि एक एक चाप पर एक और सिलाई हमें लगानी है ताकि जो कपड़े का मार्जिन है ना अच्छे से दब जाए और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको छांट के क्लीन कर लेना है। यहाँ पर देखिए इसका जो ब्लाउज है उसको रेडी करके रखे हैं और इसके पीछे के पल्ले में वी नेक और बैक ओपन बनाए हैं, आप देख सकते हैं डिजाइन, और उसको देखना है तो एंड स्क्रीन पे पीछे के पल्ले का वीडियो मिल जाएगा। अब यहाँ पे सीधी कॉटन की पट्टी लेंगे और शोल्डर से दो इंच पहले से इसको स्टिच करेंगे। आप देख सकते हैं डेढ़ इंच भी आप ले सकते हैं। डेढ़ से दो इंच पहले से स्टिच करते, फिर इस साइड भी शोल्डर से दोनों साइड आपको डेढ़ डेढ़ दो इंच तक स्टिच कर लेना है। अब इसको पलट के सिलाई लगाएँगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं शोल्डर के पास ही इस पट्टी को आपको अटैच करना है। अब यहाँ पे जो बाजू आपका आगे के पल्ले में आ रहा है ना, उस पर आपको हाफ इंच अंदर दबाते हुए सिलाई लगाना है ताकि आर्म होल में झोल ना आए। और यहाँ पे छटाई आपको कर लेना है। अगर आप cutting करते टाइम छटाई नहीं किए थे तो, अगर आप cutting करते टाइम कर लिए हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। अब बाजू का जो सेंटर, जो मोती बीच में टक किया है ना, वो शोल्डर के ज्वाइंट पर आना चाहिए और शोल्डर से एक इंच छोड़ के आपको इस साइड का बाजू ज्वाइंट करना है, फिर उस साइड का भी आपको एक इंच छोड़ के करना है, यानी बीच में दो इंच का आपका गैपिंग होना चाहिए। देखिए इस तरह से मिला लेंगे, एक इंच छोड़ के जहाँ भी आ रहा है ना वहाँ से स्टिच करेंगे। तो देखिए दूसरे साइड का भी कर लिया, बीच में देखिए इसका गैपिंग भी अच्छा आ गया है। और जो शोल्डर पे हम कपड़ा ज्वाइंट किए थे ना उसको अंदर की साइड इस तरह से फोल्ड करके और ऊपर से एक चाप की दूरी पर सिलाई लगा के सेट कर लेंगे। इस तरह से आपके शोल्डर पर भी अच्छे से क्लीन हो जाएगा बहुत ही ईजी तरीके से। और अब देख सकते हैं कि बाजू एक साइड का ज्वाइंट हो गया है। अब जैसे नॉर्मल ब्लाउज फिटिंग करते हैं बिल्कुल उसी तरह से फिटिंग कर लेना है। और पहनने के बाद से इसका लुक देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी फिटिंग आई है बाजू की, तो आप ज़रूर ट्राई करें। और इसके पीछे का पल्ले का जो वीडियो है वो आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा, ज़रूर देखिएगा। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बिना बुकरम का गला भी बनाया।